Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में मैं आपको 32 साइज़ की डबल कटोरी Blouse की कटिंग शेयर करूंगी। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगे तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो ये देखिए, मैंने मेजरमेंट स्क्रीन पे शो कर दिया हुआ है, यही मेजरमेंट मैंने ली हुई है। और इस तरह से कपड़े को डबल फोल्ड कर लेना है हमें। और सबसे पहले हमें बैक पार्ट की कटिंग करनी है। तो इस तरह से हमें बैक पार्ट की लेंथ लेनी है। हमने यहाँ पे 14 इंच लिया हुआ है, आप अपने अकॉर्डिंग ले लें। तैयार Blouse हमारा 13 इंच का रहेगा। इसके बाद हमें शोल्डर लेना है 5 इंच और आर्म होल हमें 5.5 इंच लेनी है और इस तरह से सीधी लाइन ड्रॉ करनी है। फिर हमें चेस्ट का 1/4 लेना है 8 inch plus 2 inch extra margin, आप चाहे तो 1.5 इंच भी ले सकते हैं। इसके बाद हमें इसकी गोलाई देनी है 1.5 इंच की। तो इस तरह से हल्के हाथों से हमें गोलाई दे देनी है। और इसके बाद हमें कमर का मेजरमेंट लेना है। तो कमर हमने यहाँ पे 6 इंच लिया हुआ है, 1 इंच बैक साइड की टक्स के लिए प्लस 2 इंच एक्स्ट्रा मार्जिन। और मार्जिन वाले लाइन को हमें इस तरह से आपस में जॉइंट कर देनी है। और यहाँ से हमें नेक विड्थ लेनी है 2 इंच और नेक का जो लेंथ है हमने यहाँ पे 10 इंच लिया हुआ है, आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तो ये देखिए, इस तरह से 10 इंच पे एक मार्क करना है और इस तरह से एक बॉक्स बना लेनी है हमें। और कोई सा भी शेप दे सकते हैं आप अपनी पसंद का। हमने यहाँ पे राउंड शेप दिया हुआ है। और ये हमारी बैक पार्ट की मार्किंग कंप्लीट हो चुकी है। अब हमें इसकी कटिंग करनी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमें साइड साइड से फैब्रिक की कटिंग कर लेनी है बिल्कुल सावधानी से। और ये जो पीस है इसे हम रखते हुए फ्रंट पार्ट की मार्किंग करेंगे। तो इस तरह से हमें रखना है और फ्रंट पार्ट की मार्किंग करनी है। तो सबसे पहले हमें नीचे की साइड से 1 इंच एक्स्ट्रा लेना है। तो ये देखिए, इस तरह से हमें 1 इंच ले लेना है और स्केल की सहायता से सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है हमें। और इसी लाइन के ऊपर हमें बैक पार्ट को रखना है और चारों तरफ से हमें जैसा है वैसा ही लाइन ड्रॉ कर लेनी है। तो ये देखिए, हमने जैसा है वैसे ही लाइन ड्रॉ कर लिया हुआ है। और इसके बाद हमें नेक विड्थ लेनी है 2 इंच और फ्रंट पार्ट का नेक का जो लेंथ है वो हमने यहाँ 6 इंच लिया हुआ है। तो इसकी हमें गोलाई दे देनी है इस तरह से। और आर्म होल को हाफ इंच हमें डाउन करना है। फ्रंट आर्म होल हमें हमेशा हाफ इंच डाउन करना पड़ता है। तो इस तरह से हमें हाफ इंच डाउन कर लेना है। इसके बाद हमें बेल्ट के लिए 3 इंच पे एक मार्क करना है और इस साइड हमें 2.5 इंच पे मार्क करना है। और इन दोनों को आपस में इस तरह से जॉइंट कर लेनी है।
तो ये देखिए हमने जॉइंट कर लिया हुआ है। और अब हमें कटोरी के लिए यहाँ से फाइव इंच पे मार्क करना है। गले के पास से हमें वन इंच लेनी है और फ्रंट आर्म होल से हमें ढाई इंच लेना है और इस तरह से कटोरी का शेप दे देना है। तो ये देखिए हमने कटोरी का शेप दे दिया हुआ है और अब हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितना आसान तरीका है कटोरी Blouse cutting करने का। अब हमें इस तरह से गले की कटिंग कर लेनी है और फिर हमें बेल्ट की कटिंग करनी है। तो ये देखिए इस तरह से बेल्ट की कटिंग कर लेनी है। इसके बाद हमें कटोरी को कट करके अलग कर लेना है। तो ये जो कटोरी है ये वेस्टेज है, इसकी जगह पर हम डबल कटोरी तैयार करेंगे। तो सबसे पहले हमें नीचे की साइड से ढाई इंच लेना है इस तरह से ऊपर और एक मार्क करना है और इस साइड हमें टू इंच लेना है और एक मार्क कर लेना है और सेंटर से हमें डेढ़ इंच लेना है और एक मार्क कर लेंगे और इस तरह से हमें हल्का राउंड शेप देना है। ये देखिए इस तरह से। और अब हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। तो ये देखिए इसे हमने डबल कटोरी बना दिया हुआ है। अब हम इसे बड़ा करेंगे। तो इस तरह से हमने डबल फोल्डेड फैब्रिक लिया हुआ है और इसके ऊपर इस तरह से रखना है हमें। इस तरह से हमें बीच में वन इंच का गैपिंग देना है और इस साइड हमें वन इंच एक्स्ट्रा फैब्रिक बढ़ाना है और इस साइड भी हमें वन इंच एक्स्ट्रा फैब्रिक बढ़ाना है। सेंटर से हमें डेढ़ इंच लेना है नीचे एक्स्ट्रा और इस तरह से दोनों निशानों को आपस में जॉइंट कर देंगे। इसके बाद हमें यहाँ से हाई हुक की पट्टी के लिए हल्का सा हाफ इंच लेना है एक्स्ट्रा और यहाँ से हमें सिलाई मार्जिन इतना एक्स्ट्रा लेना है और इस तरह से दोनों निशानों को आपस में जॉइंट कर देंगे और यहाँ से हमें नीचे की साइड से ले जाना है। ये देखिए इस तरह से कटोरी का शेप बनाते हुए नीचे की साइड तक ले जाना है।
और यहाँ पे हमें हाफ हाफ इंच दोनों साइड बढ़ाना है, ऊपर वाले कटोरी के लिए भी और नीचे वाले कटोरी के लिए भी। इसीलिए हमने एक इंच एक्स्ट्रा लिया हुआ था यहाँ पे। तो ये देखिए इस तरह से हमारी कटोरी रेडी हो गई है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कटोरी Blouse cutting करने का सबसे आसान तरीका है ये। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। और इसके बाद हमें यहाँ से सेंटर निकालना है और थ्री इंच ऊपर ले जाना है और एक सीधी लाइन ड्रॉ करनी है। जितना हमने दोनों साइड बढ़ाया हुआ था एक एक इंच, उसका हमें टक्स देना है। तो ये देखिए ये टक्स देना है हमें इसमें। तो इस तरह से हमें सेंटर में कट कर लेना है।
और इसे हमें इस तरह से टक्स देना है और इसके बाद हमें ऊपर वाले पार्ट पे जॉइंट कर देना है इस तरह से। तो इसके बाद हमें हमें स्लीव्स की कटिंग करनी है। तो ये देखिए इस तरह से हमें स्लीव्स को फोर फोल्ड कर लेना है। ये देखिए इस तरह से हमने फोर फोल्ड कर लिया हुआ है। और अब हमें स्लीव्स की लेंथ लेना है। तो हमने यहाँ पे सिक्स इंच लिया हुआ है। नीचे की साइड से भी हमें सिक्स इंच लेना है और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है और ढाई इंच का हमें इस तरह से मार्क करना है और एक लाइन ड्रॉ कर लेना है। इसके बाद हमें मोहरी सिक्स इंच लेनी है, प्लस टू इंच हमें एक्स्ट्रा मार्जिन लेना है और बैक पार्ट को लेना है और हाफ इंच छोड़ते हुए हमें इसकी गोलाई नापनी है। तो ये देखिए नाइन इंच आ रहा है। तो नाइन इंच पे अभी हमें इस तरह से तिरछा रखना है इंची टेप को और एक मार्क करना है। प्लस टू इंच हमने एक्स्ट्रा मार्जिन लिया हुआ था उसे भी इस तरह से मार्क कर लेंगे और इस तरह से तिरछा लाइन ड्रॉ करेंगे और इस तरह से दोनों मार्जिन वाली लाइन को मिला देंगे और इस तरह से हमें स्लीव्स का शेप दे देना है और हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। तो ये देखिए स्लीव्स की कटिंग भी हमारी हो गई है। अब इसे ओपन करना है और फ्रंट पार्ट के लिए हल्का सा हमें हाफ इंच का शेप दे देना है इस तरह से। तो ये देखिए स्लीव्स रेडी हो गई है। फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल पर पहली बार आए हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you friends.